Series RLC circuit हमने स्टडी कर लिया था। इसके बाद में देखो पेज नंबर 17 पे आपको एक क्वेश्चन दे रखा है। क्वेश्चन है, three electrical circuits having AC sources of variable frequency are shown in figure. Initially the current flowing in each of them is same. If the frequency of the applied AC source is increased, how will the current flowing in these circuits be affected? Give reason for your answer. देखो तीन अलग अलग सर्किट दिखा रखे हैं और तीनों में हमने अलग अलग कंपोनेंट्स को कनेक्ट किया हुआ है एक एसी वोल्टेज सोर्स के अक्रॉस। ये कोई एसी वोल्टेज सोर्स है और पहले सर्किट में हमने एक रेजिस्टेंस कनेक्ट किया हुआ है, सर्किट में करंट फ्लो रहा है आई। सेकंड केस में हमने क्या किया, एक इंडक्टर को इस वोल्टेज सोर्स के अक्रॉस कनेक्ट कर दिया। वोल्टेज सोर्स कौन सा है, एसी वोल्टेज सोर्स है, इसकी फ्रीक्वेंसी है सपोज करो एफ। और तीसरे केस में हमने क्या किया कि एक कैपेसिटर को इसी एसी वोल्टेज सोर्स के अक्रॉस कनेक्ट कर दिया, सर्किट में करंट है आई। तीनों केस में जो सर्किट में करंट फ्लो रहा है वो सेम है। अभी आपको बोल रहा है कि अगर मैं फ्रीक्वेंसी को इंक्रीज करता हूँ, अगर हम इस फ्रीक्वेंसी को इंक्रीज करें, ये जो सोर्स आपने लगा रखा है इसके इसकी फ्रीक्वेंसी को, क्योंकि एसी वोल्टेज सोर्स है उसकी कुछ फ्रीक्वेंसी भी होगी, उस फ्रीक्वेंसी को अगर इंक्रीज किया जाए तो इन तीनों सर्किट्स में करंट किस तरीके से अफेक्ट होगा उसको आपको बताना है, उसका एक्सप्लेनेशन आपको देना है। पहले केस में देखते हैं। देखो पहले केस में हमने एक रेजिस्टेंस को एक एसी वोल्टेज सोर्स के अक्रॉस कनेक्ट किया हुआ है। करंट का फॉर्मूला होता है वोल्टेज अपॉन रेजिस्टेंस, ठीक है। रेजिस्टेंस की जो वैल्यू है वो फ्रीक्वेंसी के ऊपर डिपेंड नहीं करती है। फ्रीक्वेंसी आप चाहे इंक्रीज करो या डिक्रीज करो, रेजिस्टेंस पे कोई फर्क नहीं पड़ेगा। इसका मतलब फ्रीक्वेंसी अगर इंक्रीज हो रही है तो भी रेजिस्टेंस क्या रहेगा, कांस्टेंट रहेगा। और अगर रेजिस्टेंस कांस्टेंट है तो करंट भी क्या रहेगा, कांस्टेंट रहेगा, उसमें कोई चेंज नहीं आएगा। मतलब करंट क्या रहेगा यहाँ पे, कांस्टेंट। दूसरा केस है उसमें देखो, अब दूसरे केस में क्या होगा कि हम फ्रीक्वेंसी को इंक्रीज कर रहे हैं, करंट का फॉर्मूला होगा I equals to E upon, और क्योंकि इंडक्टर कनेक्टेड है और इंडक्टर का जो रेजिस्टेंस होता है एक तरह से एसी के लिए, उसको हम बोलते हैं इंडक्टिव रिएक्टेंस। क्या बोलते हैं उसको, एक्सएल, इंडक्टिव रिएक्टेंस। और एक्सएल का फॉर्मूला क्या होता है, ओमेगा एल। ओमेगा को हम टू पाई एफ भी लिख सकते हैं, तो two pi F into L. अब आप सोच के बताओ कि अगर फ्रीक्वेंसी इंक्रीज करोगे तो इससे क्या होगा, इससे ये वाली वैल्यू इंक्रीज होगी, यानी एक्सएल की वैल्यू इंक्रीज होगी, और अगर एक्सएल इंक्रीज होगा तो करंट डिक्रीज होगा। इसका मतलब सेकंड सर्किट में अगर फ्रीक्वेंसी इंक्रीज करोगे तो करंट की वैल्यू डिक्रीज होगी। तीसरा केस है उसमें देखो करंट का फॉर्मूला क्या है, I equals to E upon, इस बार लिखना होगा एक्सी। एक्सी मतलब कैपेसिटिव रिएक्टेंस। एक्सी का फॉर्मूला क्या होता है, वन अपॉन ओमेगा सी, ठीक है। ओमेगा सी ऊपर मल्टीप्लाई होगा तो आई इक्वल्स टू हम लिख सकते हैं E into omega C. Omega को टू पाई एफ भी लिखा जा सकता है, two pi F into C लिख दिया इसको। अब बताओ फ्रीक्वेंसी इंक्रीज करोगे तो ये वाली वैल्यू इंक्रीज होगी जिससे करंट भी इंक्रीज होगा, है ना। इसका मतलब ये है कि तीसरे वाले केस में अगर फ्रीक्वेंसी इंक्रीज करोगे तो करंट की वैल्यू भी इंक्रीज होगी। तो ये इनके बीच में, अ, रिलेशन हो गया, मतलब इसको हमने एक्सप्लेन कर दिया एक तरह से कि करंट किस तरीके से अफेक्ट हो रहा है तीनों सर्किट में। पहले केस में तो करंट क्या रहेगा, कांस्टेंट रहेगा, उसमें कोई चेंज नहीं आएगा। सेकंड केस में करंट क्या होगा, डिक्रीज होगा। क्या होगा, करंट डिक्रीज। और तीसरे केस में करंट क्या होगा, इंक्रीज होगा। क्या होगा तीसरे केस में, करंट इंक्रीज हो रहा होगा, ठीक है। अगला जो क्वेश्चन है उसमें आपको बोला जा रहा है a resistor of 400 ohm, an inductor of 5 by pi henry and a capacitor of 50 upon pi microfarad are connected in series across a source of alternating voltage of 140 sin 100 pi t volt. Find the voltage, कौन सा वोल्टेज फाइंड करना है, RMS voltage across the resistor, the inductor and the capacitor. Is the algebraic sum of these voltages more than the, uh, source voltage? If yes, then resolve the paradox. क्या क्या बोला गया है, एक रेजिस्टेंस है सीरीज RLC सर्किट में, एक तो रेजिस्टेंस दे रखा है 400 ओम, एक आपको इंडक्टर है उसकी वैल्यू दे रखी है 5 अपॉन पाई हेनरी, और एक कैपेसिटर कनेक्ट किया हुआ है जिसकी वैल्यू है 50 अपॉन पाई माइक्रो फेरेड। वोल्टेज जो लगा रखा है वो आपको दे रखा है E equals to 140 sine 100 pi T, ठीक है। ये आपको वोल्टेज की वैल्यू दे रखी है और आपको पूछा जा रहा है कि फाइंड द वोल्टेज, कौन सा voltage, RMS voltage across the resistance, inductor and capacitor. पहले तो आपको क्या करना है, तीनों कंपोनेंट्स के across RMS voltage drop find करना है। तीनों जो कंपोनेंट है, कौन कौन से कंपोनेंट है यहाँ पे, आर, एल और सी। तो तीनों के अक्रॉस आपको क्या करना है, पहले तो आरएमएस वोल्टेज ड्रॉप फाइंड करना है। मतलब आरएमएस वोल्टेज ड्रॉप समझते हो ना, जैसे अगर मैं रेजिस्टेंस के across RMS voltage drop calculate करूंगा तो मुझे फॉर्मूला यूज करना है I R M S into R. तो आर तो मुझे दे रखा है, I R M S calculate करना पड़ेगा तभी R M S voltage drop आएगा। तो उसके लिए हम सबसे पहले क्या करेंगे, सबसे पहले काम करते हैं सर्किट का इंपिडेंस कैलकुलेट करते हैं, क्योंकि RLC सर्किट में सर्किट का जो इंपिडेंस है उसी से हम करंट को कैलकुलेट कर पाएंगे, उसी की वैल्यू के बाद में हम करंट की वैल्यू कैलकुलेट कर पाते हैं। तो फॉर्मूला होता है R square plus XL minus X C whole square. Values put करके सॉल्व करो। आर की वैल्यू है 400 स्क्वायर कर दिया, ठीक है, प्लस एक्सएल क्या होता है, ओमेगा एल। अच्छा, यहाँ पे जो इक्वेशन दे रखी है उससे आप बताओ कि ओमेगा की वैल्यू कितनी है।
हंड्रेड पाई। टी का जो मल्टीपल होता है वो होता है ओमेगा, और ये जो साइन फंक्शन के आगे लिखा हुआ है ये क्या चीज़ होती है, ई नोट, मतलब मैक्सिमम वैल्यू ऑफ वोल्टेज। तो ओमेगा है हंड्रेड पाई, ठीक है, तो यहाँ पे एक्सएल होता है ओमेगा एल, यानी hundred pi into L, L की वैल्यू कितनी है फाइव अपॉन पाई, ये पुट कर देंगे, माइनस एक्स सी क्या होता है one upon omega C, one upon omega, omega है टू हंड्रेड पाई, और सी की वैल्यू कितनी है fifty upon pi, one upon omega C था ना, तो ओमेगा की वैल्यू हंड्रेड पाई है और सी की वैल्यू कितनी है फिफ्टी अपॉन पाई, और माइक्रो में है तो माइक्रो मतलब ten raise to power minus six है ना, स्क्वायर कर देंगे इसका भी, ठीक है। ये अपने पास में जेड की वैल्यू आ जाएगी, कितनी आएगी देखते हैं। देखो ये आएगा फोर हंड्रेड का स्क्वायर प्लस ये पाई से पाई कैंसिल करोगे तो ये फाइव हंड्रेड बनेगा, और इसमें भी पाई कैंसिल कर दो और ये बनेगा five thousand into ten raise to power minus six. ये ten raise to power minus six ऊपर जाएगा तो ten raise to power plus six बनेगा, और उसके बाद में जिस जब आप इसको वन थाउजेंड से नीचे ये जो तीन जीरो है इनसे आप कैंसिल करोगे तो वन थाउजेंड अपॉन फाइव यानी ये बनेगा टू हंड्रेड। तो ये है फाइव हंड्रेड, ये है टू हंड्रेड, माइनस करोगे तो आएगा थ्री हंड्रेड। स्क्वायर करके सॉल्व कर लेंगे इसको। सॉल्व करोगे तो जेड की वैल्यू कितनी आएगी बताओ, जेड की वैल्यू अपने पास आएगी सॉल्व करने पे फाइव हंड्रेड ओम। तो जेड की वैल्यू अपने पास आ गई। अब आपको क्या करना है, I R M S find करना है। तो I R M S find करने के लिए हम क्या करेंगे, फॉर्मूला यूज करेंगे E R M S upon Z. E R M S कितना होगा, तो आपको R M S value of voltage नहीं गिवन है, आपको maximum value of voltage given है। ये जो वन फोर्टी लिखा है ये क्या है, ई नोट। तो E R M S equals to होता है E naught by root two into one by Z कर देते हैं। तो ये जो ई नोट है ये वन फोर्टी पुट कर दो, रूट टू की वैल्यू वन पॉइंट फोर one four होती है, जेड की वैल्यू कितनी सॉल्व करी हमने फाइव हंड्रेड, ठीक है, सॉल्व कर लेंगे। तो I R M S कितना आएगा, ये देखो ये 140 है और ये है 1.4, डिवाइड करोगे तो लगभग 100 आएगा, 100 अपॉन 500 यानी वन बाई फाइव एम्पियर होगा R M S current. Approximately क्या होगा वन बाई फाइव एम्पियर, ये होगा आर एम एस करंट। अब आपको R M S voltage drop across the resistance, inductor and capacitor पूछा जा रहा है। तो रेजिस्टेंस के अक्रॉस जो R M S voltage drop है उसका फॉर्मूला क्या होगा, I R M S into R. I R M S कितना है वन बाई फाइव, आर कितना है, आर की वैल्यू फोर हंड्रेड है। बताओ आंसर क्या आएगा, एटी। और इसी तरीके से आपको क्या करना है, आपको करना है वी एल कैलकुलेट। तो I R M S into X L, ये होगा वी एल यानी इंडक्टर के अक्रॉस वोल्टेज ड्रॉप का फॉर्मूला, ठीक है। R M S voltage drop calculate करो, इसलिए I R M S से मल्टीप्लाई कर रहे हैं। I R M S है वन बाई फाइव, एक्सएल कितना होगा एक्सएल होता है ओमेगा एल, ओमेगा यहाँ पे दे रखा है हंड्रेड पाई और एल की वैल्यू कितनी है फाइव अपॉन पाई। सॉल्व करोगे कितना आएगा ये, तो ये पाई से पाई कैंसिल कर दो, फाइव भी कैंसिल हो जाएगा, ये आएगा हंड्रेड वोल्ट, ठीक है। और इसी तरीके से वीसी कैलकुलेट कर लो, ये आएगा I R M S into X C. I R M S की वैल्यू वन अपॉन फाइव और एक्स सी की वैल्यू कितनी है, एक्स सी मतलब कैपेसिटिव रिएक्टेंस, ये होगा one upon omega C, one upon omega C यानी हंड्रेड पाई, ये तो ओमेगा की वैल्यू और सी की वैल्यू है fifty upon pi into ten raise to power minus six. Solve करो इसको, तो ये देखो यहाँ पे पाई से पाई कैंसिल कर दो, ये तीन जीरो हटाओगे तो ten raise to power minus three बचेगा, ये ऊपर जाएगा तो one thousand, one thousand upon ये क्या आएगा ट्वेंटी फाइव, क्या आएगा आंसर, सॉल्व करोगे ना इसको तो ये आएगा फोर्टी वोल्ट। इसका मतलब ये है कि तीनों जो कंपोनेंट्स है, कौन कौन से, रेजिस्टेंस, इंडक्टर और कैपेसिटर, तीनों के अक्रॉस आरएमएस वोल्टेज ड्रॉप की वैल्यूज आ गई अपने पास। कितना कितना वोल्टेज है, एक तो रेजिस्टेंस है, रेजिस्टेंस के अक्रॉस वोल्टेज ड्रॉप कितना है एटी वोल्ट, इंडक्टर के अक्रॉस वोल्टेज ड्रॉप कितना है हंड्रेड वोल्ट, कैपेसिटर के अक्रॉस वोल्टेज ड्रॉप कितना है फोर्टी वोल्ट। तो तीनों के अक्रॉस आरएमएस वोल्टेज ड्रॉप की वैल्यू आ गई। देखो तीनों कंपोनेंट के अक्रॉस अलग अलग आरएमएस वोल्टेज ड्रॉप आ गए। अब आपको टोटल जो वोल्टेज ड्रॉप है या टोटल जो आरएमएस वोल्टेज है वो कैलकुलेट करना है और उसका फॉर्मूला क्या होगा, तो E R M S equals to हम क्या लिखेंगे, E naught by root two लिखेंगे। कितना आएगा ये one forty upon one point four one four, कितना आएगा सॉल्व करने पे हंड्रेड वोल्ट आएगा, ठीक है। ई आर एम एस कितना है हंड्रेड वोल्ट है। सर्किट में जो वोल्टेज सप्लाई किया आपने उसकी आर एम एस वैल्यू कितनी है बताओ, हंड्रेड वोल्ट। अब मैं अगर वी एल, वी सी और वी आर है ना तीनों को ऐड करता हूँ, वी एल, वी सी और वी आर, अगर तीनों को ऐड किया जाए तो ये कितना आएगा, ये आएगा एट्टी प्लस हंड्रेड प्लस फोर्टी, कितना आएगा ये, ये टू ट्वेंटी वोल्ट आएगा। अब आर एम एस वोल्टेज जो सप्लाई किया है सोर्स ने वो तो है हंड्रेड वोल्ट, और इन तीनों को जो मिल रहा है टोटल वो कितना है टू ट्वेंटी वोल्ट है। तो यहाँ पे कुछ ना कुछ गड़बड़ है मतलब, ठीक है। तो यहाँ पे गड़बड़ क्या है कि हमने इनको डायरेक्टली ऐड किया है वोल्टेज को, जबकि इनको डायरेक्टली ऐड नहीं किया जाता। आपको पता है कि वी आर, वी एल और वी सी ये सब अलग अलग डायरेक्शन में होते हैं। इनका फेजर डायग्राम बना के हमने समझा था कि जो वी आर, वी एल और वी सी है, जैसे ये है आई नॉट, तो इसी लाइन के अलोंग क्या होगा, वी आर होगा, वी एल इससे 90 डिग्री आगे होगा और वी सी इससे 90 डिग्री पीछे होगा। तो तीनों अलग अलग डायरेक्शन में है, तो इनका आपको कौन सा एडिशन करना होता है, वेक्टर एडिशन करना होता है, तब जाके आपको टोटल वोल्टेज मिलेगा। तो आप डायरेक्टली ऐड कर रहे हो ना, ये आप गलती कर रहे हो। मतलब यहाँ पे ये पूछा है कि जो सोर्स वोल्टेज है, सोर्स की जो आरएमएस वोल्टेज की वैल्यू है सोर्स के लिए, अलग अलग कंपोनेंट के अक्रॉस जो आरएमएस वोल्टेज है क्या उनका सम उससे ज़्यादा आ रहा है, तो ज़्यादा तो आ रहा है, लेकिन हमने गलत ऐड किया इसलिए ज़्यादा आ रहा है, अदरवाइज ये ज़्यादा आता ही नहीं। ज़्यादा क्यों आ रहा है, क्योंकि आपने डायरेक्टली ऐड कर लिया, डायरेक्टली ऐड करना ही नहीं है इनको। इनको कैसे ऐड करना है, वेक्टरली ऐड करना है, वेक्टर एडिशन करना है। जैसे वी आर की वैल्यू कितनी है एट्टी, और वी एल कितना है 100 और वी सी कितना है 40। तो वेक्टरली ऐड करोगे तो ये 100 ही आएगा। जैसे 100 और 40 इन दोनों को भी सॉल्व करोगे तो 100 ऊपर है 40 नीचे है, तो ये आएगा 60 ऊपर। 60 और 80 को आप ऐड करोगे, इनके बीच में एंगल कितना है 90 डिग्री, तो under root of 60 square plus 80 square करोगे तो आंसर क्या आएगा 100 ही आएगा सॉल्व करने पे। तो इनको वेक्टरली ऐड करना है, ना कि इस तरीके से, ठीक है। तो आंसर ये लिख लो इसका, ये लिख लो कि यहाँ पे जो ई आर एम एस है वो होगा, क्या लिखना पड़ेगा, वी आर स्क्वायर, ये फॉर्मूला होता है ना, V R square plus V L minus V C whole square, उससे आप सॉल्व कर सकते हो इसको। तो ये आएगा वी आर कितना है 80 और ये आए, ये आएगा माइन प्लस ये आएगा 100 माइनस 40 होल स्क्वायर। तो सॉल्व करोगे तो 100 वोल्ट ही आएगा, ये बिल्कुल सही है, ठीक है। तो सही तरीके से ऐड करना है इसको, ऐसे नहीं कि आपने इसको डायरेक्टली ऐड कर दिया, अलग-अलग, अ, फेज में है नहीं, अलग-अलग डायरेक्शन में, इसलिए आपको इनको मतलब कि वेक्टरली ऐड करना होता है, ना कि डायरेक्टली। तो ये इसमें पूछा था कि भी अगर ये ज़्यादा आ रहा है तो क्यों आ रहा है, क्या गड़बड़ है यहाँ पे, तो गड़बड़ यही है कि डायरेक्टली ऐड नहीं करना है।